पुर्व विगायक ब्रजेश मिश्र सौरब टेन से गिली से वापस लखनू आके समय टेन में ही भूल गए अपना पर्स बचरावा पहुशने पर पुर्व विगायक ब्रजेश मिश्र यादब को आया याद दिढायक ब्रजेश मिश्र सौरब ने डियारम लखनों को भी जानकरी तो डियारम लखनों ने अपने निचलेश करके अधकारियों को पर्स खोजबिन करने का दिया निर्गेश गाड़ी की गुलाई होने के समय मिली पल्स DRM लखनू ने फोन से भाजपने का दजेश मिश्टर स्वारब को गी जानकारी DRM लखनू ने बस से तकादगर आवाज पर भिजवाया पस पूज़ विगायक दजेश मिश्टर स्वारब ने की जेलवी विभागी प्रशंचा DRM लखनू आने के लिए मैं AC सुपरपार्श एक्स्प्रेस पर बैठा कोज नंबर A1 में बर्थ नंबर 27 पर और सोते समय मैंने पर्श निगाल करके तकिये के उसमें लिहाफ में टाल दिया और पर्श के साथ साथ और भी अपने विश्टिंग कार्ड और पेन कागज और भी सारी चीजें और रख दिया सबेरे जब ट्रेल से उतरने का टाइम हुआ तो भीड़ जादा थी और कोई काल आगे मुझे ध्यान नहीं था कि पर्श हो समने रखता है और मैं उतर गया मैं अपनी गाड़ी पर बैठा और बच्राओं तक आ गया मुझे प्रताब गडाना था बच्राओं तक आ गया तब मुझे ध्यान में कि हमारे पार्श ही नहीं है और ध्यान आने पर हमने तत्काल जो है रेलवे प्रशाशन को जिसमें सीनियर डीसीम जगतो शुबला जी और अधन रेलवे में सीनियन के जो बड़े नेता हैं आरके पांडे जी और डीरम साब को तीनों लोगों को इनफार्म किया कि इस सरके से इस बर्त पर इस कोच की बर्त पर हमारा पर्स और सामान छूड़ गया है उसको दिखवाएं और उनकी तत परता से रेलवे प्रशाशन यह पर्स और यह सारी चीजें रिकवर करके सारा सामान जो है मेरे पास प्रताब गड़ भजवाया यह सतरकता रेलवे विभाग की और अधिक करमचारीं के इमानदारी दोनों प्रदर्शित करती है कि रेलवे के करमचारी जब आप दे भी हुए है इमानदारी भी आई है और अपने डूटी के निर्वा में पूरी तरीके से वो समारपन भाव से काम कर रही मानदारी से